कि कल हम trend बदलने के नीचे के level पर गए और close हुए पर लग रहा है कि आज rebound करके वापस उस level पर आ जाएंगे तो वहाँ से क्या नजरिया मन रहा है और अगर आज rally आती है rebound आती है तो कितनी sustainable है कितनी हो सकती है पहले rebound पर तो बेचा जाएगा अच्छा ओके यह तो 100% है क्योंकि जो कल का फसा हुआ trader है देखे एक और चीज़ समझें आम तो पर गिरावट दिन के दोरानी बड़ी हो जाए तब तो तीन बजी के बाद आपके risk management system से trading position कट होना शुरू होती है तो काफी कुछ हलकी हो जाता है जो कल दिखा भी लेकिन तीन बजी के बाद और साड़े तीन के बीच में अगर गिरावट बड़ी आए तो वो फिर आपको next day handle करनी पड़ती है तो I think initially आप जितना जाना gap से खुलेंगे उसके बाद एक profit booking आएगी फसे वे ट्रेडर्स जिनको लगता है कि चलिए ठीक है मैंने 16-800 में निफ्टी ले लिया था रोग बोटं समझ के या 16-900 में ले लिया था मुझे 800-900 वापस मिल रहा है चलो 25-50 पॉइंट अग्साने 300 हो रहा था तो वो निकलने की कोशिश भी करेंगे और दूट सी बात है कि आज एक नॉर्मल टेडिंग सेशन नहीं है आपके लिए वाइदा करोबार की weekly एक बड़ी पोजिशन के साथ है तो मेरा यह समझ जा कि एक तरफा तेजी भी नहीं होगी उपर के लेवल पर आपको सप्लाई भी आते हैं जी कि हमें सिंपल एक चीज जान रखनी है वापस से तेजी के मूड में या फिर इंग कहें कि मार्केट स्टेबल हो गए बेस बना दिया रहा कल के जो लो है निफ् और बेंक्रिट्टी तभी जाएंगे इसके नीचे जाएंगे तो फ्रेश मन दिये और 17,000 और 36,000 यह पार करेंगे तो यह संकेत आएगा कि यहां पर आपने बेस बना दिया तो अब उपर की तरफ दो लेवल इंपोर्टेंट है 17,000 और 36,000 के उपर निकल के टिक है रिकवर इस निफ्टी का 16,600 के नीचे फ्रेश मंदी है 35,000 के नीचे फ्रेश मंदी है बहुत क्लियर ज्यादा दिमांग लगाने की जरूदी है 35,000 से 36,000 के रेंज को आपको थोड़े समय तक ट्रेड करना है इसके बाहर किसी भी तरफ निकले बेंक्रिटी 16,600, 17,000 के निफ्टी क्लियर है अब इस से जादा साफ साफ लेवल्स नहीं है बहुत क्लियर है ठीक है चलिए फिर